Class tenth first terminal exam 2023 का देख सकते हैं, मैथमेटिक्स का ओरिजिनल question paper है। ओरिजिनल है दोस्तों, पूरा मैथमेटिक्स का एक एक ऑब्जेक्टिव को हम हल करके आपको आंसर देंगे दोस्तों, ठीक है ना। सारा का ऑब्जेक्टिव का आंसर सही सही देंगे, बिल्कुल सही सही। तो वीडियो को पूरा कंप्लीट देखिएगा, चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। देखिए दोस्तों, पहला सवाल रहा आपका, पूरा रट के जाना है दोस्तों, ठीक ना, यही आएगा हूबहू, ठीक ना। जो भी विद्यार्थी पहले से मेरा वीडियो देख रहे होंगे उसको पता ही होगा कि same to same question paper आ रहा है, ठीक। चलिए, पहला सवाल है कि इनमें अभाज्य संख्या कौन है? अभाज्य संख्या कौन है? तो इसका करेक्ट आंसर डी होगा, कोई नहीं। इसमें अभाज्य संख्या कोई नहीं है, ठीक। चलिए दूसरा प्रश्न कर रहा है कि इनमें कौन संख्या न अभाज्य है और ना सॉरी इनमें कौन संख्या ना भाज्य है और ना अभाज्य है? तो इसका करेक्ट आंसर आपका ए हो जाएगा, ना भाज्य है ना अभाज्य संख्या है एक, ठीक, ए करेक्ट आंसर हो जाएगा। तीसरा प्रश्न देख लीजिए, तीसरा कह रहा है कि भाग लेमा ए बराबर बी क्यू प्लस आर में बी क्या है? तो बी क्या है? तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, तीन का सी हो जाएगा, भाजक है। बी क्या है? भाजक है। चलिए अगला प्रश्न देख लीजिए, पूरा रट के जाना है दोस्तों, ओरिजिनल question paper है, शेयर कीजिए वीडियो को सभी जगह। चौथा चौथा सवाल कर रहा है कि भाग लेमा ए बराबर बी क्यू प्लस आर में क्यू बराबर जीरो तब होगा, तब होगा, तो इसका करेक्ट आंसर, इसका करेक्ट आंसर आपका सी हो जाएगा, बी बराबर जीरो होगा, ठीक। चलिए सी करेक्ट आंसर है, आप लोग नोट कर लीजिएगा। पीडीएफ डाउनलोड करना है तो गूगल पे सर्च कीजिएगा, SK knowledgeclass वेबसाइट पे जाके डाउनलोड कर लीजिएगा। चलिए पाँच नंबर प्रश्न कर रहा है, दो सौ के अभाज्य गुणनखंड में दो का अधिकतम घात है, तो दो का अधिकतम घात आपका तीन निकल जाएगा, यानी कि बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक। चलिए छठा प्रश्न कर रहा है कि इनमें कौन सह अभाज्य संख्या युग्म है, सह अभाज्य युग्म है, तो इसका करेक्ट आंसर छह का डी हो जाएगा, सह अभाज्य डी हो जाएगा सोलह कोमा पच्चीस। सह अभाज्य का मतलब होता है कि दोनों संख्या में अलग अलग संख्या से भाग लगे, ठीक, जैसे सोलह में चार से लगेगा, पच्चीस में पाँच से लगेगा, अलग अलग संख्या से भाग लगेगा। चलिए सात नंबर का प्रश्न आपका कर रहा है कि इनमें कौन सा युग्म जुड़वा अभाज्य है, तो इसका करेक्ट आंसर दोस्तों सात का आपका ए हो जाएगा दो तीन, दो कोमा तीन, याद रखिएगा, पूरा नोट कर लीजिएगा।
आठ नंबर प्रश्न कर रहा है आपका कि वाई पा, वाई पर पावर पाँच माइनस चार को वाई स्क्वायर प्लस वन से भाग देने पर भागफल घात होगा। तो भागफल का जो घात होगा वह आपका तीन निकलेगा, ठीक, क्योंकि देखिए वाई स्क्वायर कट जाएगा ना, तीन ही ना बचेगा, दो इसमें से कट जाएगा तो भाग देने पर, ठीक, तीन बचेगा घात, याद रखिएगा, सी इसका करेक्ट आंसर होगा। नौ नंबर प्रश्न आपका कह रहा है कि बहुपद पी एक्स का एक शून्य चार का एक गुणनखंड इनमें कौन होगा? तो इसका करेक्ट आंसर नौ का आपका डी हो जाएगा, एक्स माइनस चार। पूरा रटते चलना है दोस्तों, आंसर लिखते चलना आपको, यही हूबहू आएगा, ठीक ना, हंड्रेड परसेंट। दस नंबर प्रश्न करा है एक्स स्क्वायर माइनस पाँच एक्स प्लस छः के शून्यकों का गुणनफल है। तो इसका करेक्ट आंसर दस का आपका बी निकलेगा, छः करेक्ट आंसर निकलेगा, ठीक। चलिए ग्यारह नंबर प्रश्न का रहा है कि रैखिक बहुपद के कितने शून्यक होते हैं? तो इसका करेक्ट आंसर ए हो जाएगा, एक होते हैं रैखिक बहुपद के, ठीक। चलिए बारह नंबर प्रश्न आपका कह रहा है कि बहुपद x square minus k x minus बयालीस का एक शून्यक माइनस तीन है तो के का मान होगा। तो इसका करेक्ट आंसर दोस्तों बारह का सी निकल जाएगा, यानी कि ग्यारह करेक्ट आंसर निकलेगा। चलिए तेरह नंबर प्रश्न आपका कह रहा है कि टू एक्स स्क्वायर माइनस चार एक्स माइनस छः का एक शून्यक है, तो इसका करेक्ट आंसर तेरह का बी निकल जाएगा, माइनस वन, ठीक। चलिए चौदह नंबर प्रश्न कह रहा है कि समीकरण A x plus B y plus C बराबर जीरो के कितने हल संभव हैं? तो इसका करेक्ट आंसर दोस्तों चौदह का आपका डी निकल जाएगा, अनगिनत। चलिए अगला प्रश्न देख लीजिए पंद्रह नंबर। पंद्रह नंबर का रहा रैखिक बहुपद का आलेख कैसा होता है? तो इसका करेक्ट आंसर दोस्तों पंद्रह का ए हो जाएगा, सरल रेखा, ठीक। चलिए सोलह नंबर प्रश्न का रहा है कि बहुपद टू एक्स स्क्वायर माइनस दस एक्स प्लस छः का एक शून्यक है, यानी कि गुणनखंड करना है, तो एक शून्यक इसका डी निकल जाएगा, इनमें से कोई नहीं, यानी कि इनमें से कोई ऑप्शन नहीं है। चलिए सत्रह नंबर प्रश्न का रहा है कि A A y square plus B y plus C का आलेख कैसा होगा? तो इसका करेक्ट आंसर बी हो जाएगा, परवल परवलय, ठीक ना, परवलय। चलिए अगला प्रश्न देख लीजिए अठारह नंबर आपका कह रहा है कि विरोधी समीकरण युग्म के कितने हल होते हैं? तो विरोधी समीकरण के कोई हल नहीं होते हैं, याद रखिएगा, सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। उन्नीस नंबर प्रश्न देख लीजिए, उन्नीस नंबर प्रश्न आपका कह रहा है कि y बराबर छः का आलेख कैसा होगा? तो इसका करेक्ट आंसर ए हो जाएगा दोस्तों आपका ए, एक्स अक्ष के समानांतर। चलिए अगला प्रश्न देख लीजिए बीस नंबर दोस्तों, ओरिजिनल question paper है, पूरा रट के चलना है आपको। बीस नंबर का रहा है बिंदु पाँच कोमा आठ की एक्स अक्ष से एक्स अक्ष से लांबिक दूरी है। तो इसका करेक्ट आंसर दोस्तों बी निकल जाएगा आठ इकाई। चलिए अगला प्रश्न कह रहा है इक्कीस नंबर आपका कि बिंदु माइनस चार कोमा ज़ीरो से मूल बिंदु की दूरी है। तो इसका करेक्ट आंसर दोस्तों ए निकल जाएगा चार इकाई। चलिए बाईस नंबर प्रश्न कह रहा है आपका कि बिंदु दो कोमा माइनस पाँच किस चतुर्थांश में है? तो इसका करेक्ट आंसर दोस्तों बाईस का डी निकल जाएगा चतुर्थ। चलिए तेईस नंबर प्रश्न कह रहा है कि बिंदु तीन कोमा माइनस चार से मूल बिंदु कितनी है? तो इसका करेक्ट आंसर आपका तेईस का दोस्तों सी हो जाएगा पाँच इकाई। चलिए अगला प्रश्न देख लीजिए चौबीस नंबर। चौबीस नंबर प्रश्न कह रहा है मूल बिंदु के निर्देशांक हैं। मूल बिंदु के निर्देशांक हैं तो इसका सी निकलेगा ज़ीरो कोमा ज़ीरो। अगला प्रश्न रहा पच्चीस नंबर आपका कि बिंदु दो कोमा ज़ीरो और माइनस एक कोमा चार के बीच की दूरी है तो बीच की दूरी है तो इसका करेक्ट आंसर पच्चीस का बी निकलेगा, पाँच निकलेगा, ठीक। चलिए अगला प्रश्न रहा आपका छब्बीस नंबर कह रहा है कि मिनट की सुई एक मिनट में कितने अंश का कोण बनाती है तो इसका करेक्ट आंसर ए हो जाएगा छः डिग्री का कोण बनाती है। करेक्ट आंसर ए हो जाएगा। सत्ताईस नंबर प्रश्न कह रहा है कि सात सेमी त्रिज्या एवं नब्बे डिग्री केंद्रीय कोण वाले चाप की लंबाई क्या होगी तो इसका करेक्ट आंसर दोस्तों सत्ताईस का बी निकलेगा ग्यारह सेमी। चलिए अट्ठाईस नंबर प्रश्न कह रहा है कि उस त्रिज्या खंड का क्षेत्रफल क्या होगा जिसकी त्रिज्या इक्कीस सेमी एवं केंद्रीय कोण साठ डिग्री है। तो इसका करेक्ट आंसर दोस्तों 28 का आपका डी निकल जाएगा 231 सेमी स्क्वायर। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न रहा आपका उनतीस नंबर कि यदि वृत्त की त्रिज्या पाँच सेमी है तो वृत्त का क्षेत्रफल होगा। तो इसका करेक्ट आंसर दोस्तों उनतीस का आपका सी निकलेगा पच्चीस पाई सेमी स्क्वायर। ठीक, चलिए तीस नंबर प्रश्न कह रहा है कि वृत्त की परिधि और व्यास का अनुपात होता है तो इसका करेक्ट आंसर तीस का ए निकलेगा बाईस अनुपात सात। चलिए इकतीस नंबर प्रश्न कह रहा है आपका बाईस किलोमीटर दूरी तय करने में एक कार के पहिए को पच्चीस हजार चक्कर लगाना पड़ता है, पहिए की पहिए की त्रिज्या क्या होगी? तो इसका करेक्ट आंसर इकतीस का आपका सी निकलेगा चौदह सेमी। चलिए अगला प्रश्न देख लीजिए। बत्तीस नंबर प्रश्न का रहा आपका एक पहिए का व्यास सात सेमी है, एक चक्कर में पहिया कितनी दूरी तय करेगा? तो इसका करेक्ट आंसर बत्तीस का आपका बी निकल जाएगा बाईस सेमी।
ठीक, चलिए अगला प्रश्न आपका कर रहा है तैंतीस नंबर। तैंतीस नंबर कह रहा है कि दो वृत्तों के पहिए पही सॉरी दो वृत्तों के परिधियों का अनुपात पाँच अनुपात सात है, उनकी त्रिज्याओं का अनुपात होगा। तो इसका करेक्ट आंसर तैंतीस का ए हो जाएगा पाँच अनुपात सात ही। दोस्तों अगर परिधि का अनुपात दिया रहे तो त्रिज्या उतना ही होता है जितना परिधि होता है। चलिए चौंतीस नंबर प्रश्न देख लीजिए। चौंतीस नंबर प्रश्न का रहा है कि एक वृत्त के क्षेत्रफल और परिधि के सांख्यिक मानों का अनुपात क्या होगा। तो इसका करेक्ट आंसर चौंतीस का बी हो जाएगा, आर अनुपात दो। चलिए अगला प्रश्न का रहा आपका पैंतीस नंबर कि इनमें किसका मान एक से अधिक है, इनमें किसका मान एक से अधिक है। तो दोस्तों पैंतीस का डी करेक्ट आंसर हो जाएगा टेन पचास। चलिए छत्तीस नंबर प्रश्न का रहा आपका कि इनमें किसका मान सबसे कम है। तो इसका करेक्ट आंसर बी निकल जाएगा कोस नब्बे डिग्री, कोस नब्बे डिग्री का मान सबसे कम है। अगला प्रश्न देख लीजिए सैंतीस नंबर का रहा है कि इनमें किसका मान सबसे अधिक है। तो इसका करेक्ट आंसर सैंतीस का ए हो जाएगा टेन पैंतालीस डिग्री। अड़तीस नंबर प्रश्न का रहा है कि यदि थीटा बराबर तीस डिग्री तो टू कोस टू थीटा का मान होगा। तो इसका करेक्ट आंसर दोस्तों अड़तीस का ए निकल जाएगा वन। उनचालीस नंबर प्रश्न कर रहा है कि इनमें किसका मान जीरो है, इनमें किसका मान जीरो है। तो इसका डी करेक्ट आंसर होगा इनमें से सभी, सभी का मान जीरो है। साइन जीरो डिग्री का मान भी, कोस नब्बे डिग्री का मान भी, कोट नब्बे डिग्री का मान भी जीरो है। चलिए चालीस नंबर प्रश्न कर रहा है आपका कि साइन साठ डिग्री का मान इनमें से किसके बराबर है। तो साइन साठ डिग्री का मान जो है दोस्तों वह कोस तीस डिग्री के बराबर होता है, यानी कि सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए इकतालीस नंबर प्रश्न देख लीजिए। इकतालीस नंबर प्रश्न कह रहा है कि साइन स्क्वायर नब्बे डिग्री प्लस टेन स्क्वायर पैंतालीस डिग्री बराबर है। तो इसका करेक्ट आंसर इकतालीस का बी निकल जाएगा दो, ठीक ना। यानी कि साइन नब्बे का भी मान बैठा देना है, स्क्वायर कर देना है, और टेन का भी मान बैठा के स्क्वायर कर देना है। बयालीस नंबर प्रश्न कर रहा है कि साइन स्क्वायर साठ डिग्री प्लस कोस स्क्वायर साठ डिग्री बराबर है। तो इसका करेक्ट आंसर दोस्तों आपका ए हो जाएगा, एक हो जाएगा, ठीक। चलिए अगला प्रश्न देख लीजिए। अगला प्रश्न आपका तैतालीस नंबर कर रहा है कि साइन ए का व्युत्क्रम इनमें से कौन है। तो इसका करेक्ट आंसर डी हो जाएगा, इनमें से कोई नहीं है, क्योंकि साइन ए का उल्टा क्या होता है, कोसेक ये होता है, ठीक ना। चलिए अगला प्रश्न देख लीजिए। चौवालीस नंबर का रहा है कि कर्ण और आधार का अनुपात कौन है। तो कर्ण और आधार का अनुपात जो होता है सेक होता है, ठीक, यानी कि सी करेक्ट आंसर होगा। देखिए कितना हल्का हल्का सवाल पूछा है। पैंतालीस नंबर का रहा है कि इनमें से कौन सदा समरूप होता है। इसका करेक्ट आंसर पैंतालीस का ए हो जाएगा वृत्त।
चलिए छियालीस नंबर प्रश्न कह रहा है कि इनमें से कौन सदा समरूप नहीं होता है? तो इसका करेक्ट आंसर दोस्तों ये हो जाएगा त्रिभुज। चलिए सैतालीस नंबर प्रश्न कह रहा है कि आधारभूत आधारभूत अनुपा अनुपातिकता प्रमेय क्या प्रमेय क्या कहलाता है? तो इसका करेक्ट आंसर ये हो जाएगा थेल्स परिमेय। चलिए अगला प्रश्न देख लीजिए अड़तालीस नंबर। अड़तालीस नंबर प्रश्न कह रहा है कि त्रिभुज की किन्हीं दो भुजाओं को समान अनुपात में बांटने वाली रेखा किसके समांतर होती है? तो इसका करेक्ट आंसर अड़तालीस का आपका सी हो जाएगा तीसरी भुजा। ठीक, चलिए उनचास नंबर प्रश्न कह रहा है आपका कि दो समरूप त्रिभुज के क्या बराबर होते हैं? दो समरूप त्रिभुज के क्या बराबर होते हैं? तो उनचास का करेक्ट आंसर बी हो जाएगा संगत कोण। ठीक ना, संगत कोण बराबर होते हैं, ठीक ना। चलिए अगला प्रश्न देख लीजिए पचास नंबर। पचास नंबर कह रहा है कि यदि त्रिभुज पी क्यू आर समरूप त्रिभुज एस टी यू तो इनमें से कौन सत्य है? तो इसका करेक्ट आंसर पचास का ए हो जाएगा कोण पी बराबर कोण एस। ठीक, इक्यावन नंबर प्रश्न कह रहा है कि यदि त्रिभुज ए बी सी समरूप त्रिभुज पी क्यू आर तो कोण बी कोण बी किसके बराबर होगा? तो इसका करेक्ट आंसर इक्यावन का बी हो जाएगा कोण क्यू के बराबर। बावन नंबर प्रश्न कह रहा है कि यदि त्रिभुज पी क्यू आर समरूप त्रिभुज बी सी ए तो पी आर का संगत भुजा कौन होगा? तो इसका करेक्ट आंसर बावन का डी निकल जाएगा बी ए। चलिए अगला प्रश्न देख लीजिए तिरपन नंबर। तिरपन नंबर प्रश्न कह रहा है कि दो समरूप त्रिभुजों के संगत भुजाओं का अनुपात होता है, तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर तिरपन का ए हो जाएगा समान। चौवन नंबर प्रश्न कह रहा है कि यदि त्रिभुज ए बी सी समरूप त्रिभुज डी ई एफ कोमा कोण ए बराबर पचास डिग्री कोमा कोण बी बराबर सत्तर डिग्री तो कोण एफ बराबर होगा। तो इसका करेक्ट आंसर चौवन का बी निकलेगा साठ डिग्री। चलिए पचपन नंबर प्रश्न करा है कि प्रथम पांच सम विषम संख्याओं का माध्य है, तो इसका करेक्ट आंसर पचपन का बी हो जाएगा पाँच। ठीक, चलिए छप्पन नंबर प्रश्न कह रहा है कि प्रथम छह सम संख्याओं का माध्यक है, तो इसका करेक्ट आंसर सी निकल जाएगा सात। अगला प्रश्न देख लीजिए संतावन नंबर का रहा है वर्गीकृत आंकड़ों का माध्य निकालने की कितनी विधियां हैं, तो इसका करेक्ट आंसर दोस्तों संतावन का संतावन का बी हो जाएगा तीन विधियां हैं, ठीक है ना। चलिए अगला प्रश्न देख लीजिए अंठावन नंबर। अंठावन नंबर प्रश्न करा इनमें से कौन केंद्रीय परावृत्ति की माप नहीं है, तो इसका करेक्ट आंसर डी हो जाएगा बारंबारता। ठीक, उनसठ नंबर प्रश्न करा आपका कि संचयी बारंबारता वक्र का दूसरा नाम क्या है, तो इसका करेक्ट आंसर ये हो जाएगा त्वरण।
चलिए साठ नंबर प्रश्न कह रहा है कि पग पग विचलन विधि से आप क्या ज्ञात कर सकते हैं, क्या ज्ञात किया जाता है? तो इसका बी करेक्ट आंसर हो जाएगा माद। देख सकते हैं दोस्तों सब्जेक्टिव क्वेश्चन भी है, ठीक है ना, कितना अच्छा अच्छा सवाल पूछा है। तो इसका भी आंसर बहुत जल्द अपलोड कर देंगे, तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा दोस्तों, ठीक। अगर वीडियो को पूरा देखें तो कमेंट कर दीजिए कि सर पूरा देखे हैं। और दोस्तों सब्जेक्टिव चाहिए तो यह भी कमेंट कर दीजिएगा। देखिए सब्जेक्टिव क्वेश्चन पूरा है मेरे पास, है ना, तो सब्जेक्टिव का आंसर बना के बहुत जल्द अपलोड कर देंगे, आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा।